हेलो फ्रेंज वेल्कम टू कॉन स्टेडी आज हम करने जा रहे हैं टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस चेप्टर का पार्ट फोर जो की इसका फाइनल पार्ट भी है और इस पार्ट के बाद टाइम स्पीड डिस्टेंस जो हमारा चेप्टर है वो हो जाएक डोटली खतम शुरू करने से पहले मैं चाओंगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए इसके लावा हम फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव है यह रहे डिरेक्ट लिंग्स आपकी स्क्रीन पर चलती से हमें हर जगा फॉलो कर लिजिए और किसी एक की एसटू है दोनों सेम डिरेक्शन में जा रहे हैं अब आपको उनकी एकर रिलेटिव स्पीड निकालनी है तो आप क्या करोगे उनकी स्पीड के सब्ट्रेक्शन करोगे इस चीज़ को आप ऐसे याद कर लो कि अगर आपको किसी गाड़ी को ओवर्टेक करना है तो आ निकाली और जब हम डिस्टेंस को डिवाइड करेंगे डिस्टेंस अपॉन स्पीड के होती है टाइम तो यह वो वाला टाइम होगा जिसमें वो दोनों अबजेक्ट एक दूसरे को मीट कर रहे होंगे और आप पीछे हैं एक गाड़ी है जो आप से आगए चल रही है पर उ आलता है LEक्षिण का opposite direction की जब भी बात चलेगी तो स्पीड जो होंगी एस वन और स्टुड वह एड़ हो जएंगी अभ एडरेक्शन का मतलब सिर्फ वही नहीं कि वह रूहत दूर जा रहे हमारी relative speed तो यह रहा पहला कोशन हमारा कोशन कहा रहा है कि एक बस एक अपने सर्टन डिस्टेंस पर जा रही थी और 80 किलोमेटर डिस्टेंस कवर करने के बाद उसमें breakdown हो गया breakdown होने के बाद उसकी speed जो थी वो कम हो गई कितनी कम हुई 3 by 4 हो गई original speed के और 3 by 4 होने के बाद जब उसकी speed कम हुई है तो obvious सी बात है उसको अपनी destination में पहुँचने के लिए जाधा time लगेगा तो इन्होंने दिया है कि वो कितना time जाधा लगा वो 47 minutes जाधा लगे क्य स्टार्टिंग पॉइंट से 80 km के बजाए स्टार्टिंग पॉइंट से 95 km पे होता तो उसको मतलब जो 47 minutes लेट हुआ है उसके बजाए वो सिरफ 35 minutes ही लेट होता है क्यों क्योंकि इस बार वो 95 km तक original speed पे चल रहा था 95 के बाद ही speed कम हुई है हम उन्होंने कहा है कि बताओ ब स्टार्टिंग पॉइंट बनाया और एक destination बनाई उन दोनों के बीच में एक random जगा हमने पॉइंट ले लिया और स्टार्टिंग पॉइंट से उस पॉइंट तक का हमने distance मान लिया 80 km यानि कि इस 80 km बस अपनी usual speed पे चली इस पॉइंट के बाद हुआ ब्रेकडाउन तो बस की speed होगी 3x4 of original और इस breakdown होने की वज़ा से बस जो है 47 minutes लेट भी हो गई अब हमारी next line कहती है कि अगर extend जो है 95 km आगे जाके होता मतलब की starting point से लेके 95 km के distance पर जाके होता तो बस जो है 47 minutes के वज़ाए 35 minutes लेट होती तो यह सब चीज़े हमने diagramatically बना ली 80 km तक चला normal speed पर फिर जब speed slow होई तो 47 minutes late हुआ second case में 95 km तक चला normal speed पर उसके बाद breakdown हुआ तो 35 minutes late हुआ अब जो spaces बची है हम उनको fill करेंगे जैसा कि kilometer के case में 95 से हम 80 minus करेंगे तो यह वली space आजए कि 15 km और 47 time के case में 47 में से 35 minus करेंगे तो यह space आजाएगी हमारी 12 minute की ठीक ह अब यह जो 12 minute है यह time take नहीं है यह 12 minute जो है यह time जो आ रहा है यह time का difference है यानि यह 12 minute late आ रहा है क्यों क्योंकि हमने 47 minute late में से 35 minute late काटे हैं तो यह जो 12 minute है यह भी 12 minute late का दिया हुआ है 12 minute exact time नहीं है अब हमारे पास एक particular distance जो कि 15 km है उसके लिए time का difference आ गया जो कि है 12 minute late तो हम वही distance फाला formula लगाएंगे उसके लिए उसमें दो speeds भी होती थी उस distance के formula में जो हमने पिछली वीडियो में पड़ा तो हम देखेंगे कि हमारे बाद speed कहा से आई की अब question में उन्होंने दिया है कि 3 by 4 of his original speed यानि हम मान लेंगे जो denominator है वो हमारी original speed है तो breakdown के बाद जो उसकी speed बनी वो थी 3 units अगर 4 units हमारी original speed है तो 3 units जो हमारी speed होगी वो होगी breakdown के बाद वही चीज़ हमने लिखी usual speed उसकी 4x थी new speed आगे उसकी 3x यही चीज़ हमने formula में put कर दी formula क्या कहते था s1 into s2 होता था numerator मे s1 minus s2 होता था denominator में multiply by time का difference तो यह values हमने put की 4x into 3x आगया numerator में 4x minus 3x आगया denominator में और time का difference जो कि था 12 minute late वो हमने कर दिया multiply जब minute को हमने और में convert किया तो हमारे पास आगया 12 divided by 60 ठीक है अब इसी को हमने क्या करना है distance के formula में distance तो हमें दिया हुआ है distance actually दिया नहीं है हमने 95 में से 80 minus करके निकाला था जो कि था 15 km तो distance में हमने value बर्दी 15 की 4x into 3x उपर उनका difference नीचे और 12 by 60 हो गया time minute को हमने और में convert किया है जब हम इसे solve करेंगे तो x की value आगी 25 by 4 अब उन्हें कोशन में क्या पूचा है कोशन में पूचा find the original speed of the bus original speed है 4x x की value 25 by 4 है जब हम 25 by 4 के साथ 4 को multiply करेंगे तो हमारी value आजेगी 25 km पर और चलते हैं अब हमारे next question पर हमारा question कहा रहा है कि एक train ने जितना भी total distance था उसमें से 1 by 4 cover किया और 1 by 4 distance को cover करने के बाद उसने अपनी speed decrease कर ली कितनी 1 by 3 of its usual तो अब वेस्सी बात है speed अगर decrease होगी तो time जादा लेगा वो तो time उसने कितना जादा लिया उसने एक घंटा 20 मिनिट जादा ले लिए अपने destination पर पहुँचने के लिए तो उन्हें पूछे simple सा कि usual time बतायो कि अगर वो अपनी speed को decrease नहीं करता तो किस time पे वो अपनी destination पे पहुँच जाता मतलब कितना time लेता अपनी destination पे पहुचने के लिए अब आप देखो कि इस पे आपको speed 1, speed 2 नहीं दी हुई आपको ये भी detect करना आना चाहिए कि आप कौन सा question formula के base पे कर सकते हो और कौन सा question concepts के base पे कर सकते हो तो ये question होगा concept के base पे देखो जब उन्होंने कहा कि 1 by 4 of total distance तो मैंने आपको बताया कि जब भी ऐसी कोई fraction दी हो तो हम denominator को ही exact value या फिर usual value मानते हैं तो हमने मान लिया कि total distance है भई 4 unit अगर यहाँ पे 1 by 4 of time होता तो हम total time मान लेते हैं 4 hours ठीक है तो जो भी denominator होगा हम उसको total मान लेते हैं ठीक है इसमें दिया हुए 1 by 4 of total distance तो हमने 4 units मान लिया distance को ठीक है अब उसने distance cover कितना किया है यहाँ पे लिखा हुए 1 by 4 अगर 4 total distance है तो उसने 1 unit cover किया है तो यानि कि 4 unit के total suffer में उसने 1 unit का suffer जो है usual speed से cover किया है अभी हमें यह नहीं पता कि उसकी usual speed क्या है हमें बस इतना पता है कि 4 unit में से 1 unit उसने usual speed से cover किया है अब next line कह रही है कि यह वाला 1 unit cover करने के बाद उसने अपनी speed को decrease कर लिया 1 by 3 of its usual speed तो अगर हमने usual distance को मदब total distance को 4 units मानना था और उसमें से 1 unit उसने चल लिया तो remaining distance क्या आएगा उसमें तो 4 में से 1 minus कर देंगा 3 units आ जाएगा हमारा remaining distance अब आपको पता है कि जो उसने 1 unit cover किया था वो usual speed से किया था और जो 3 unit cover किया है वो decreased speed के साथ cover किया है तो हम usual पर काम नहीं करेंगे हम जो नया distance होगा जो 3 unit का distance होगा हम उस पर काम करेंगे तो अब यहां हमारे पास speed की fraction दी हुए है 1 by 3 तो यानि कि सिदी सिदी बात है 3 units जो होगा उसको हम मान लेंगे usual speed अब हमें काम करना है new speed पे तो इधर लिखा हुआ है that 1 by 4 distance cover करने के बाद उसने अपनी speed decrease की है 1 by 3 से decrease word पे ध्यान रखिये तो यहां पर जो new speed होगी वो 1 नहीं होगी वो 3 में से 1 minus करके आईगी क्यों क्योंकि इन्होंने यहाँ पर decrease करने की बात की है ठीक है 3 अगर हमने मान लें usual तो decrease होगा उसमें 1 unit का हमारे new speed आएगी 2 अगर यहीं decrease के बज़ाए increase दिया होता तो हम 3 में 1 minus करने के बज़ाए 1 plus करते तब हमारी new speed आती 4 पर यहाँ पर हमने decrease का है तो इसलिए हम minus ही करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि usual speed आगी 3 new speed आगी 3 में 1 minus किया तो 2 अब हम time निकाल लेंगे क्योंकि यहाँ पर दिया होना reaches destination 1 और 20 minute late यानि कि हमें speed को जो है time में convert करना होगा तो हमने time में कैसे लाया speed है अगर 3 is to 2 time होगा inverse तो time आगया 2 is to 3 अब यहाँ दिया हुए 1 और 20 minute late, late का मतलब आगया time का difference ठीक है तो time में हम difference करेंगे तो देख सकते हैं आपकी 3 minus 2 जो है time का difference आगया 1 unit का यहीं पर हमें question में exact value दियो है time की difference की 1 और 20 minute तो हम क्या करेंगे 1 और 20 minute को हम सिधा सिधा minute में convert कर देंगे एक गंटे में 60 minute होते हैं और 60 minute के ऊपर वो 20 minute और लगा रहा है तो total time हमारे पास आ गया 80 minutes तो ratio में वो time का difference आ रहा है 1 unit का और question में time का difference दिया हुए 80 minutes का तो 1 को हम compare कर लेंगे 80 से 1 unit की value आजएगी 80 minutes अब हमें usual time देखना है usual time यहां पर आप देख सकते हैं दिया हुए 2 units ठीक है अगर 1 unit की value है 80 minutes तो 2 unit की value कितनी हो जाएगी 160 minutes अब एक चीज़ देखिए मैंने आपको question के starting में ही कहा था 4 unit हमने total distance रिजूम किया था जिसमें से 1 unit उसने usual time में चला था तो मैंने आपको कहा था कि 1 unit को भूल जाइए हम फिलाल काम करेंगे 3 unit में क्योंकि उस पे ही सारी changes आई हैं तो यह जो 160 minutes उसने लिए cover करने के लिए यह distance में तो उन 3 units का ही होगा जब हम सारी calculation ही 3 unit के लिए कर रहे थे तो जो time taken होगा वो भी तो 3 units के लिए होगा पर हमें इदर लिखा हुए question में की find the usual time taken by train to cover complete distance तो अगर 3 units हम 160 minute में कर रहे हैं cover ठीक है और 4 unit हमारा total distance है तो उस 4 unit की value निकालने के लिए हमें पहले 1 की value चाहिए होगी 3 unit कर रहे हम 160 minute में तो 1 unit हम cover करेंगे 160 by 3 minute में और हमें complete distance देखना है जो की था 4 unit complete distance निकालने के लिए हम 160 by 3 को 4 से multiply कर देंगे तो time taken क्या आ जाएगा 640 by 3 minutes is the total time taken by train to cover the complete distance which is 4 units शिताबदी एक्सप्रेस लेफ्ट देली 40 minutes late तो शिताबदी एक्सप्रेस है उसने देली station को 40 minute late leave किया after covering half of the total distance it increases its speed by 1 by 6 of original speed and reached Chandigarh on time अब देखिए उसने 40 minutes late छोड़ा तो अपने time को compensate करने के लिए उसने आदा distance cover करने के बाद अपनी speed जो है वो 1 by 6 से increase कर दी ठीक है find usual time taken by train to cover the complete channel ठीक है अब आते हैं हमारे solution पे अब वही चीज़ आगे इसमें कि एक पुराना speed थी एक new speed थी speed से हम time में convert करेंगे और time हमें दिया हुए 40 minute late so speed की हमें fraction दी हुई है 1 by 6 जिसमें से 6 होगा वो तो original speed होगा सीधा-सीधा अब new speed हमें कैसे calculate करनी है हम statement को दोबारा देखेंगे new speed के लिए तो statement हमारी कह रही है it increases its speed by 1 by 6 of original speed तो यानि मैंने आपको बताया था increases या decreases more या less ऐसे words दिये हो तो numerator जो है वो original वाली में original speed में या original time या distance जो भी आपको question में दिया होगा उसमें add या subtract होगा अगर increase है तो add होगा numerator अगर decrease है तो subtract होगा numerator वैसे ही इस question में दिया हो कि it increases its speed by 1 by 6 यानि अगर original speed हमारी है 6 unit तो उसमें increase होगा 1 unit का हमारी new speed आजाएगी 7 अब उन्होंने कहा है question में हमें एक ही जगा time दिया हो है और वो दिया है question के बिल्कुल पहली line में जहां पर train जो है वो अपने station को leave ही 40 minute late कर रही है यानि time difference जो हमें दिया हो है वो है 40 minute का अब speed को हमें time में convert करना होगा क्योंकि हमारे question में जो exact value दी गई है वो है time की speed को जैसे हम time में convert करेंगे तो time की ratio आजएगी 7 is to 6 और जो question में हमें time की value दी हो ही है वो है 40 minute late late का मतलब time के difference की बाद चल रही है तो time का difference देखेंगे हम यहाँ पे तो 7 units minus 6 units is equals to 1 units तो 1 unit को जब हम 40 minutes से compare करेंगे तो 1 की value आजएगे 40 minute हम क्या निकालेंगे हम निकालेंगे usual time क्योंकि question में पूछवा है find usual time in minutes taken to cover complete जनरी तो usual time आपको दिख रहा है यहाँ पर 7 units का है तो 1 unit की value अगर 40 minutes तब 7 units की value हो जाएगी 280 minutes पर यह क्या 280 minutes जो है यह हमारा complete answer है नहीं बिलकुल नहीं यह हमारा complete answer नहीं है क्यों क्योंकि इन्होंने का है after covering half of the distance यानि कि first half जो है उसने अपने normal speed पे cover किया है और second half के लिए ही उसने अपनी speed में जो है फेर बदल किया है 1 by 6 का ठीक है तो जो अब भी हमने सारी calculation की यह हमने जो भी calculations की यह सारी second half के लिए की है यानि कि उसने second half जो है 280 minutes में cover किया अगर वो usual speed से करता तो total distance क्या होगा first half plus second half अगर आदा distance वो 280 minutes में cover कर रहा है तो पूरा distance वो कितने minutes में cover करेगा पूरा distance वो cover करेगा 280 multiplied by 2 which is 560 minutes चलते हैं हमारे next question पर राम एंड शाम started walking in opposite direction on same time यानि कि वो opposite direction में चल रहे हैं और उनने चलना शुरू किया same time पे राम walked from P to Q while शाम walked from Q to P यानि कि राम जो है वो P से Q की तरफ जा रहा है और शाम जो है वो Q से P की तरफ आ रहा है यानि कि वो एक दूसरे की तरफ ही आ रहे हैं अब देखिए 40 और 90 मिनट जो दिया है वो total time नहीं है जब वो एक दूसरे की तरफ आ रहे थे तो एक point आया रास्ते में जहां पे वो एक दूसरे को मिले और मिलने के बाद जो आगे का distance उन्होंने cover किया वो राम ने 40 मिनट में किया और शाम ने 90 मिनट में cover किया अब देखते हैं S equations को कैसे solve करना है हमने राम की speed R मान ली शाम की speed S मान ली अब राम जा रहा है P से Q, शाम जा रहा है Q से P हमने एक point मान लिया M जो की था उनका meeting point जहां राम और शाम एक दूसरे को मिल रहे हैं मिलने के बाद शाम जो है वो लेगा 90 मिनट P पे पहुंचने के लिए और राम जो है वो लेगा 40 मिनट Q पे पहुंचने के लिए अब देखिए यहाँ पे लिखा है P M divided by Q M is equals to R divided by S यानि की P M जो राम ने distance कवर किया R speed में Q M जो शाम ने distance कवर किया S speed में तो P M के सामने ही R है Q M के सामने ही S है जो की उनकी speed थी अब एक चीज़ इसको ऐसे याद रखिए आप और आपका friend एक distance से चलना शुरू हुए और 12 बजे आप एक point पे आके मिल रहे हैं ठीक है 12 बजे शुरू हुए साड़े बारा एक point पे आके मिल रहे हैं आपने ज़ादा distance कवर किया है आपके friend ने कम distance कवर किया है पर एक चीज़ देखिए आप जिस point पे मिल रहे हैं उस point पे आपको भी पहुँचने में साड़े बारा ही लग रहे है और आपके friend को भी पहुँचने में साड़े बारा बजे तक का ही time लग रहा है यानि कि दोनों आदे आदे गंटे में उस time पे पहुँचे हैं बेशक आपने जो मर्जित distance कवर की है पर point तो common है similarly राम को जो PM distance कवर करने में time लग रहा है वही शाम को QM distance कवर करने में time लगगा तब ही वो एक point पे आके मिलेंगे जब time common हो तो आपको पता है speed जो है वो directly proportional होते है distance के यही एक reason है कि PM के सामने उसी की speed आ रही है और QM के सामने उसी की speed आ रही है ठीक है अब देखिए PM upon QM टो है भई मिलने से पहले पहले जो राम और शाम ने distance कवर किये थे और R by S आगे है उनकी स्पीड ठीक है अब मिलने के बाद पीम डिस्टेंस जो है वो शाम कवर करेगा और क्यू एम जो डिस्टेंस है वो राम कवर करेगा और उनके रिस्पेक्टिव टाइम भी दियो है कि शाम कवर करेगा पीम 90 मिनिट में राम कवर करेगा 40 मिनिट में अब हमारे पास इन पार्ट के लिए आप सिरफ MQ distance consider कीजिए MQ distance कौन cover करेगा meeting के बाद MQ distance cover करेगा RAM और RAM की speed क्या है R और वो MQ distance को cover करने में कितना time ले रहा है 40 minute तो distance आजएगा MQ 40 into R अब focus कीजिए PM पे PM distance meeting के बाद cover कर रहा है शाम time ले रहा है 90 minute और शाम की speed है S तो speed into time PM की value आगी 90 into S अब उपर PM upon QM equals to R by S में हम यह values put कर देंगे जब हम यह values put करेंगे तो हमारे equation कुछ S ही दिखे की जब हम इसको cross multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा R square upon S square is equal to 90 by 40 00 cancel out किये हमारे पास बचा 9 by 4 और जब R square by S square का square हटाएंगे तो हमारा वो दूसरे साइट जाके अंडरूट बन जाएगा 9 by 4 का अंडरूट होगा 3 by 2 यानि कि R by S की value आगी 3 by 2 और मैंने आपको बताया है जब भी हम assumption पर काम करते हैं तो हम fraction को सामने जो value दी होती है हम उसको वही value दे देते हैं यानि कि R को हम 3 units की value दे देंगे और S को हम 2 units की value दे देंगे अब हमारे पास total distance है PQ वो कैसे आएगा जब हम PM में QM add करेंगे और PM और QM हमें पता है 90S और plus 40R है तो जब हम S और R की value इसमें add करेंगे तो PQ की जो value होगी वो 300 units आ जाएगी 300 units अभी भी assumption पर ही चल रहा है अब उन्हें काया find the time taken by them to meet each other ठीक है तो मैंने सबसे starting जब यह आज का lecture शुरू किया था तो उसमें मैंने आपको बताया था relative speed का concept और relative speed में जो time निकलता था वो meeting time ही होता था अब राम और शाम एक दूसरे की तरफ जा रहे हैं यानि वो opposite direction में जा रहे हैं तो relative speed होगी तो इनकी speed का है R or S और R or S की हमने values निकाल लिए है 3 unit और 2 unit जब हम R plus S करेंगे तो हमारे पास relative speed आजएगे 5 minutes distance है हमारे पास 300 unit time है हमारे पास 5 unit तो हमारे पास उनके मिलने का time आजएगा कैसे distance upon speed is equals to time तो 300 divided by 5 is equals to 60 minutes तो इस 60 minute लगेंगे उनको यानि की एक घंटा लगेगा उनको M point पे पहुँचने के लिए जहां पे वो एक दूसरे को मिलेंगे इसी के साथ हमारा time speed और distance का चोथा बाट भी खतम होता है और इसी के साथ साथ हमारा पूरा chapter भी complete हो जाता है अगर आपको ये वीडियो पसंद रही तो इसे लाइक कीजिए साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने friends के साथ शेयर कीजिए थैंक यू